तो शुरू करते हैं बच्चों, हमारा पहला चैप्टर चल रहा था, नंबर सिस्टम संख्या पद्विती, जिसमें पिछली क्लास में हमने क्या पढ़ा था, दशमलब पर संक्रियाएं चल रही थी, कौन-कौन सी संक्रियाएं होती हैं आपकी, जोर, घटाफ, गुड़ा और भाग, चार संक्रियाएं होती हैं, जिसमें से लास्ट लास में हमने क्या देखा था, जोर और घटाफ, हमने जोर और घटाफ देखा था, जोर और घटाफ में हमने क्या देखा था, कि कोई भी दो दशमलब संक्रियाएं हो, तो उनमें जोर और घटाफ करने में पहला रू इस तरी होगी कि अंत में 0 लिखने से दिशमलाफ के मान में कोई फर्ट नहीं पड़ता पर आपका जब माइनस करते हो घटाफ करते हो तो बिल्कुल बदल जाता है इसलिए अंत में 0 रखो जैसे आपका एक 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 जामपल भी था कुछ 84.30 में से 7.81 घटाना था तो आप 0 र लिखते रहे थे हैं ना 84.3 और 7.8 है तो एक का एक ही नहीं आ जाएगा एक का जीरो में से घटाओगे तो नौ बचेगा बात समझ में आई थी पिश्री बारी है यस मैं ठीक है तो हमेशा संख्याओं को पूर्ण करोगे लास्ट तक लास्ट में 0 बढ़ा देने से कोई फर पर अगरी पड़ेगा मान वही रहेगा 0 में से 0 जाएगा 0, 0 में से 0 जाएगा 0 तो अंत में 0 बढ़ाने से दशमलव के मान में कोई फर्ट नहीं आता है ठीक है यह हमारा जोड और घटाव के कुछ नियम थे तो अब शुरू करते हैं सबसे पहले आप बच्चों बताओ कि की दो संख्याएं दे रखी है 7123.45 इसमें से 3915 दशमलव 81 को घटाओगी तो कितना आएगा सभी बच्चे इसे अपनी कॉपी में सॉल्फ करें और फिर इस कहां सा पोल में दें पहले दिखाना चाहो तो मुझे अपनी कॉपी वीडियो आन करके दिखा सकते हो बच्चों ताकि कोई दलती होगी तो मैं बता दूंगी ठीक है सभी बच्चे से अपनी कॉपी में सॉल्फ करें कि आने लगे वोट बच्चों हां बिल्कु सही है बिल्कु सही सभी बच्चे से अपनी कॉपी में सॉल्फ करें दिखाएं बच्चे कॉपी बैक कैमरा खोलें दिखाएं बच्चे कॉपी बिल्कु सही है अब आप इसका जो ऑप्शन हो उसे अंसर पोल में दे दो हाँ बिल्कु सही पोल में आंसर दे सकते हैं आपका भी बिल्कु सही है दे तो कुमारी के नाम से इस बच्चे ने जोइन किया है मेटा पोल में आंसर दे दो आदे बच्चो के वोट आ गए है सबी बच्चे जल्दी जल्दी सॉल्फ करें हुँ बच्चो पोल में आंसर देना है पोल में दो है न तीन डॉट को दबाओगे फिर एक्टिविटीज आएगा लास्ट ऑप्शन उस पे क्लिक करो फिर पोल पे क्लिक करो पोल बन एक्टिव लिखा रहा हो उस पे क्लिक करो अच्छा बच्चे शिवानी देवी के नाम से इस बच्चे ने जोईन किया आपने कुछ हासल वासल लेकर नहीं दिखाया सीधे आंसर आ गया मिच्चो आपका भी हासल वासल तो दिखनी रहें सीधा आंसर दिख रहा है मन में ले लेते हो सब हासल जल्दी से सबी बच्चे वोट देएं में आपके वाज नहीं आरी बच्चो आप आरी है आप भी नहीं आरी हो आप जल्दी से लेफ्ट करके री जोईन कर लो बिटा लास्ट लिजट बताना क्या है चार है नौ करन जोहान के नाम से इस बच्चे ने जोईन किया लास्ट में 6-4 है 6-9 है मैं 6-4 हाँ तो सही है बच्चे आप इसका अंसर पोल में दे सकते हो बिल्कुल सही आपका भी बिल्कुल सही है आप भी इसका अंसर पोल में दे दो बच्चे सबी वच्छे पोल में आंसर दें जल्दी से दिखाएं, फोकस करें, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, आप भी इसका आंसर पोल में देदो सबी वच्छे पोल में आंसर दें लास्ट दस सेकेंड, दस, लिखाएं, कॉप्टी, हाँ, बिल्कुल सही, हाँ, होकी इस सेन के नाम से इस बच्छे ने जवेंड के बिल्कुल सही, तो लास्ट काउंट आउन, दस, नो, पोल में आंसर दें सबी, आठ, साथ, छे, पाच, चार, तीन, दो, एक, टाइम आप, अब आंसर देखते हैं बच्छों क्या होगा, घटाना है, पांच में से एक घटा होगे, चार, फिर चार में से आठ नहीं घट सकता, क्या करोगे, पासवाले से उधाल लोगे, तो यह चौदा हो जाएगा, चौदा में से आठ जाएगा चै, यह तीन की बजाए दो रह जाएगा, और दो से भी पांच नहीं जा सकता, तो धार लोगे, तो यह आपका कितना हो जाएगा, बारा, बारा में से पांच जाएगा, तो कितना हो जाएगा, साथ, दो की बजाए एक रह जाएगा, एक में से एक जाएगा, तो जीरो, दो में से 9 नहीं जा सकता, फिर उधार लोगे, यह आपका 11 हो जाएगा, 11 में से 9 हो जाएगा 2, और यह 7 की बजाए 6 रह जाएगा, 6 में से 3 गए 3, तो आपका क्या आया? 3207.64, जो कि option कौन सा है? D, सब को clear हुआ? Yes, ma'am. अब आगे चलते हैं, अब आज हम सीखेंगे दशमलव का गुणा और भाग, तो दशमलव का गुणा और भाग देखते हैं, पहली आपका question है 2.2, 2.2 और 1.3 की गुणा करके बताना है क्या आएगा? 2.2 और 1.3 की गुणा करके, एक बढ़ प्राय करें बच्चे सभी? 2.2 और 1.3 की गुणा करें बच्चे सभी? 2.1 की गुणा करें या जैसे आपका ग्या जोड़ और घटाव में था कि दशमलव अहीं का बढ़ आया तो यहां नहीं होता है, पहले गुणा करते हैं. जैसे साधी संख्याओं की गुणा करते हैं, बिना दशमलव का प्रेव की यह बिना गुणा करों. दी गई संख्याओं का दशंबलव का प्रेयोग कि यह बिना गुणा करनी है, तो तीन की दो से गुणा करेंगे, तीन दुनी छे, तीन दुनी छे, एक से गुणा करेंगे, एक की दो से गुणा करते हैं, दो, एक की दो से गुणा करते हैं, दो, तो यह आपका आगे, छे, आ अब एक बार सभी बच्चे ध्यान से देखें, जैसे यहाँ आपका दशम्बलभ कितने अंगों के बाद हैं? एक अंग के बाद दशम्बलभ है, हमेशा दाईयों से देखते हैं, राइट साइड से, लास्ट से एक अंग के बाद दशम्बलभ है यहां भी आपका दशंबलब एक अंग के बाद है तो answer में आपका दशंबलब क्या होगा? add हो जाएगा 1 प्लस 1, 2 अंग answer में अब आपका 2 अंगों के बाद दशंबलब आएगा last से देखो 1, 2 अंत से देखते हैं तो 1 और 2, 2 के बाद आपका दशंबलब आजाएगा तो यह आपका answer कितना हो गया? 2.8, 6 सबको clear हुआ? Yes, ma'am गुरा में दशंबलब आपका क्या होता है? दोनों संख्याओं का दशंबलब जितने अंगों के बाद होगा उन्हें count करके add कर दो उपर एक संख्या के बाद है फिर नीचे भी एक संख्या के बाद है तो दोनों का 1 plus 1, 2 तो answer में 2 अंगों के बाद आपका दशंबलब लग जाएगा पीछे से ही देखेंगे last से तो 1, 2 और 2 अंगों के बाद आपका क्या लग गया? दशंबलब तो आपका आंसर आगया 2.86 clear? चीचे सब सभी वेशंबलब लग जाएओ? यस माँ यह आपका पहले गोड़ा करी तो 286 आया लेकिन फिर जब दशंबलब गिने यहाँ एक अंग के बाद दशंबलब है यहाँ एक अंग के बाद दशंबलब है तो नीचे 2 अंग के बाद दशंबलब आगया 2.86 यह आपका आंसर हो गया तो अब एक और question देखते है सभी वेशंबलब अपनी copy में उतारे 3.57 की गुणा करनी है 1.6 बताओ कितना आएगा? मैं में 6 किसके नीचे? 5 किनीचे? किसी के में नीचे लिख दो संख्याओं की गुणा तो आपको ऐसे करनी है जैसे आप समझो दशंबलब है ही नहीं तो 3.57 की गुणा 16 से करो गुणा तो आपको जैसे साधी संख्याओं की गुणा करते हो वैसे गुणा करो बाद में आपको क्या करना है, दोनों संख्याओं का दशमलव गिनना है, कितने अंकों के बाद आ रहा है और उन्हें जोड़ करके लास में दशमलव वहीं पे लगा देना है पहले तो आप जैसे साधी संख्याओं की गुणा करते हो वैसे गुणा करो 357 की 16 से गुणा करके बताओ कितना आ रहे सबी बच्चे बताएं कितना आ रहे है 357 की 16 से करीं 6 सते 42 का 4 हासल 6 पंजे 304, 34 का 3 हासल 3 हासल 6, 3, 18, 3, 21 फिर एक जगे छोड़ देंगे 1 से गुणा करेंगे 1 की 7 से करेंगे 7 5 से करेंगे 5 3 से तो 3 तो यह आपका आगे 2, 7, 4, 11 का 1 हासल 1 और 1, 2 और 5, 7, 3, 2, 5 तो यह आपका कितना आ गया गोड़ा 5, 7, 1, 2 अब हीरलाल के नाम से जिस बच्चे ने जोइन किया 5, 8 नहीं 5, 7 एक ही तो हासल है तो आपका 5, 7, 1, 2 आएगा बिटा दशमलव अभी साइनी लगाया है जितु पुमारी के नाम से जिस बच्चे ने जोइन किया है मिटा दशमलव इससे एक बाद देखो सुमन विष्टो ममता देभी के नाम से जिस बच्चे ने और शीफा खान के नाम से जिस बच्चे ने जोइन किया आपका आण से बच्चे ने जोइन किया 1.6, ठीक है, तो answer में आपका दशंबलब add हो जाता है, 2 प्लस 1, 3, तीन अंकों के बार दशंबलब आएगा, तो तीछे से गिनों, 1, 2, 3, तो आपका फिर आजाएगा दशंबलब, तो आपका answer कितना हो जाएगा, 5.712, आपका बताएए, 5.712 सही आया, हाँ, आपका सही है, सबको clear हुआ, यस मैं, गुड़ा में दशंबलब की जो दोनों हैं, उसके अंकों को जोड़ कर, लास्ट में वहाँ पे किनारे से 1, 2, 3, फिर दशंबलब लगा देंगे, तो आपका कितना आ गया, 5.712, चीक है, सबको clear हुआ, यहाँ, 2 अंकों के बाद है, यहाँ, 1 अंक के बाद है, 2 और 1, बाद में जोड़ दो, 2 और 1 कितने होगा है, 3 अंक, 3 अंक के बाद दशंबलब आ जाएगा, तो 1, 2, 3 और यहाँ, आपका दशंबलब आ गया, 5.712, चीक है, आगे चलें, 4.25 की 3.6 से गुणा करके बताओ कितना आएगा, यहाँ, दोनों के अलग अलग क्यों आ रहे है, एक का 15.360, एक का 15.300, ऐसा दोनों के अलग अलग क्यों आ एक गुणा, साधी गुणा में यह दोनों का अंतर क्यों है, शीफा खान और जोती के नाम जोती बिताएगा, गुणा करते हैं, 4.25 की 3.6 से 6 पंजे 30 का 3 हासिल 6 दुनी 12 और 3 पंदरा का एक हासिल 6 चोबिस और एक 25. 3 की गुणा करो, 3 पंजे 15 का एक हासिल 3, 2, 6 और 1, 7, 3 चोब बारा, तो आप जोड़ो, 0, 0, 1 हासिल 7 और 6, 13 का एक हासिल 5 और 1, तो बताओ, जोती सही करो अपना, बाकी सब के सही आए न, आप दशमलव की बात कर लेते हैं, दशमलव आपका कहा लगेगा? सबी बेच्चे दिखाएं, हाँ, 3, 0 है न, लितु कुमारी के नाम से सबचे ने जोइन किया है, ठीक है, आपका सही है, मैंने देख लिया, आपका भी सही है, उन फुद खातुन के नाम से सबचे ने जोइन किया, वेटा सब को अब आया, तो आप दशमलब देखो, यहाँ आपका 2 अंकों के बाद दशमलब है, यहाँ आपका 1 अंक के बाद दशमलब है, तो आंसर में आपका कितना 3 अंकों के बाद दशमलब लग जाएगा, पीछे से तीन अंक गिनो तो आपका 003 यह आपके तीन अंक हो गए फिर आपका दशमलव लग गया तो कितना आ गया 15.300 ख्लियर है हाँ आपका भी सही है बिखाएं आपका भी बिल्कुत सही सबी बच्चे को समझ में आया दशमलव की गुणा करना यस मैम तो आप गुणा में ही देखते हैं एक नए तरीके का कोश्चन आप से पूछा जा रहा है 4.778 की गुणा 1000 से करनी है तो बताओ कितना आएगा आप दोनों में दशमलव नहीं है सिर्फ एक संख्या में दशमलव है दूसरी साधी है तो बताओ गुणा करके कितना आएगा नई जोती नई बागी बच्चे बताएं बागी बच्चे बताएं उनका क्या रहा है हाँ ममता देवी के नाम से जिस बच्चे ने जोईनके है बिल्कुल सही शीफा के नाम से जिस बच्चे ने जोईनके है बिल्कुल सही शीफा के नाम से जिस बच्चे ने जोईनके है बिल्कुल सही आपका भी सही नहीं है आप दोबारा देखो 0 से गुणा करेंगे, क्या आता है, 0 की गुणा किसी भी संक्या से आती है, 0 0 की गुणा दुबारा, फिर किसी संक्या से होती है, क्या आता है, 0 फिर 2 जगे छोड़ोगे, फिर 0 की गुणा करोगे, क्या आएगा, 0 फिर आगे आप 3 जगे छोड़ोगे, तो एक से गुणा करोगे, एक से गुणा करते हैं, तो वही संख्या आती है, तो यह आपका आगया, कितना आगया आपका, जोड़ दो, 4, 7, 7, 8, और 3, 0, इतना आया आपका, जैसे साधी संख्याओं की गुणा करते हैं, वैसी गुणा क अब मैंने यहां कहाता आपका दशमलब कितने अंकों के बाद आ रहा है, तीन अंकों के बाद आ रहा है, एक, दो, तीन, यहां तो दशमलब आही नहीं रहा है, तो कितने अंकों के बाद आ रहा है, जिरो अंकों के बाद, दशमलब है ही नहीं, तो यह समझ लो क्या होगा, 0. 0.0, तो यहां पर 0.0 की कोई value ही नहीं है तो यहां पर 1.0 अंको के बाद आगा है, ठीर हुआ बताओ तो answer में 0.0 कितने अंको के बाद आएगा 3 प्लस 0, 3 प्लस 0 3 अंको के बाद आएगा है ना, बताओ 1, 2, 3 आपका 3 अंको के बाद आएगा तो answer क्या हो जाएगा आपका 4778.000 टियर हुआ आप सही का लिए आपने शीफा खान के नाम से इस बच्चे ने रिवन किया आपका बिलकुँ सही है 4778.300 आप सभी बच्चे को आ गया समझ में और एक ही संख्या हाँ, एक ही संख्या पे दो बार दशमलब नहीं आ सकता शजाद खान के नाम से जिस बच्चे ने जॉइन किया बिटा आपने एक ही संख्या में दो बार दशमलब लिख दिया उल्फत के नाम से जिस बच्चे ने जॉइन किया बिलकुल सही, शजाद के नाम से जिस बचे ने जोएंगे, आपने यहां पे भी दशमलब लिख दिया, और यहां पे भी दशमलब लिख दिया, एक ही संख्या में दो बार दशमलब नहीं आसकता, वो गलत है, clear है, एक संख्या में दशमलब एक ही बार आसकता है, तो यह तो आपका पहले वाला तरीका था, clear ह हुआ एक दूसरा तरीका बताओं दूसरा आपको और इजी लगेगा आप देखो पोशन में आपका क्या था आप से कहा जा रहा है चाल दशमलव साथ साथ आठ की गुणा हजार से कर्णी है तो जब ऐसी संख्याएं आती है जैसे जो एक के बाद केवल जीरो ही हो दस सो हजा दस जार इस तरह की संख्याएं आती है तो गुणा करनी बहुत असान हो जाती है बच्चो क्या तर्टे है जीरो देखते हैं एक के बाद कितने जीरो है तीन जीरो है दिख रहा है तीन जीरो एक के बाद यहां पर कितने जीरो है तीन जीरो है तो आपका दशमलव तीन जाएगा 4778 के बाद में और 4778 के बाद में आपका दशंबलाव आजाएगा उसके बाद 0 की कोई वैल्यू नहीं है आंसर कितना आगया 4778 बताओ बच्चों क्लियर है यस मैं जितने 0 हो दशंबलाव उतनी संख्या आगे आजाएगा इस मैं एक कोईशन और पूछो इसमें का बताओ 6.25 की गुरांब 10 से करेंगे तो कितना आएगा मैं जो दशंबल देसिमल है वो मैं एक और जीरो की बीच में रहीगा नहीं देसिमल एक और जीरो की बीच में ही नहीं इससे तो गुणा करनी है हमें यहां पर आपका कोई डेसिमल नहीं है मैंने आपको कहा है यहां पर आप देखो कितने जीरो है तो कितने जीरो है एक जीरो है तो एक जीरो है तो आपका दशंबल जहां पर दशंबल इस समय है उससे एक इस्थान आगे आ जाएगा तो आपका दशंबल पहले 6 के बाद था अब 2 के बाद आ जाएगा तो answer सभी बच्चे ने सही दे रहे हैं कितना आ गया 62.5 किया दो रहे हैं यस मैम आपको क्या हाँ बिल्कुल सही आपने की copy में भी बिल्कुल सही है सभी को समझ में आया चाहें गोड़ा करके कर लो चाहें ऐसे समझ लो कि जतने 0 हो दशमलब उतने आगे आजाएगा एक 0 है तो एक बार आगे आजाएगा एक अंक आगे आजाएगा दो 0 हुए तो दो अंक आगे आजाएगा जैसे अगला question बताओ यदि मैं आपसे कहूँ 58.3 की गुरा 100 से करें तो कितना आएगा 58.3 की गुरा 100 से करेंगे तो कितना आएगा अच्छा अपनी copy में solve करके बताएग आने लगे answer सभी बच्चे बताएगा बिलकुल सही बाकी सभी बच्चे भी बताएगा देख लिए बच्चे मैंने आपका camera off कर सकते हो आपका भी सही है साफ नहीं दिख रहा है 58.3 के बाद दशमलव लगाया है क्या लितु कुमारी के नाम से इस बच्चे ने चुहन के बताएगा दशमलव का लगा है मैं 0 के बाद 58.3 जूरो हुरे यहां पर आपके कितने 0 है दो 0 तो आपका दशमलव दो अंक आगे बढ़ेगा यहां पर देखो यह दशमलव के अंत में मैंने बताया था 0 बढ़ा देने से उसकी बमान पर कोई फार्फ नहीं पड़ता है 58.3 बराबर होगा 58.3 0 के यह बराबर होगा 58.3 00 के दशमलव के अंत में हम कितने भी 0 बढ़ा दें उसके मान में कोई फर्फ नहीं पड़ता तो यहाँ 2 0 है तो दशमलव 2 अंक आगे बढ़ जाएगा दशमलव 2 अंक आगे बढ़ जाएगा तो यह आपका A और 2 दो अंक आगे बढ़ा दो तो कितना आजाएगा 58.3 0 क्लियर हुआ? यास मैं सभी बच्चे को समझ में आया? यास मैं तो अब एक कोशन पोल में करें इसका आंसर सभी बच्चे पोल में देंगे आपको गुणा करनी है 5.13 की गुणा 13.6 करेंगे तो बताओ क्या आएगा पहले ही साधी जैसे संख्याओं की गुणा करते हैं वैसे गुणा करो उसके बाद दशमलव संख्या को देखो कि दोनों अंकों में कितने संख्याओं के बाद दशमलव आ रहा है उन्हें गोड़ दो और आंसर में दशमलव बताओ कहां लगेगा ठीक है? ध्यान से सभी बच्चे अपनी कॉपी में पहले गुणा करेंगे देखो ऑप्शन A, B, C लगभग एक जैसे दिख रहे हैं तो एक बार ध्यान से देखना आपका आंसर कौन सो वाला ऑप्शन है? कन्फ्यूजिंग है A, B, C तीनों ऑप्शन तो सभी बच्चे पहले अपनी कॉपी पे ध्यान से करके चेक करेंगे, फिर जान सो ऑप्शन सही होगा उसे पोल में उसका आंसर देंगे ठीक है? आप दिखाना चाहें तो एक बार कैमरा ओन करके अपनी कॉपी दिखा सकते हैं जैसे आपने सॉल्व किया हो और उसके बाद उसका आंसर पोल में दे सकते हैं किसी को नहीं समझ में आया हो तो पूछ सकता है बच्चे उससे किसी को भी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा हो तो पूछ सकते हैं बच्चो पहले गुडा करनी है हाँ, बिल्कुल सही शिफा खान के नाम से जिस बच्चे ने जोइन के बटा आंसर बिल्कुल सही है, अब आप option पहचानो, कौन सा option है ये और उसे poll में answer दे दो, चीक है, poll में answer दे दो उसका, क्योंकि option एक चैसे लग रहे हैं, A, B, C में 6, 7, 8 घुमा घुमा के लिख दिया है, इसलिए option दिहान से देना, मैं आप पहले ही बता रहे हूं अच्छो, नहीं वेटा, दशमलब सही जगे नहीं लगाया है, दशमलब गिनौ, ऊपर वाली संक्या तंक में दो अंकों के बाद दशमलब आ रहे हैं, नीचे वाली संक्या में एक अंक के बाद दशमलब आ जोड़ोगे दशमलब की तो जब कि आप्षिन्स में कोई देखे से तीन विजिट्स के बाद, आपने दशमलब नहीं लगाया है, गुड़ा सही करी है, दशमलब और लगाओ, मुकेश सेन के नाम से इस बच्चे ने जोएं किया है, हाँ, अब आपका अंसर बलकुस सही है, अब जिस ऑप्षिन में आपको लग रहा है, उस ऑप्षिन का अंसर पोल में दे आओ, आपने भी दशमलब गलत जगह लगाया है, जोटी, दशमलब सही करो, दशमलब 1 दो अंकों के बाद है, एक एक अंक के बाद है, तो दशमलब लास्ट में क्या करोगे, जोडोगे, द आप आंसर में कि पीछे से गिनना तीन अंक और तीन अंक के बाद आपका दर्शम लब आएगा हूँ ठीक है? मैं मरा ठीक है? हाँ, आपका बिलकुँ सही है आपका मैंने देख लिया था पहले, आपका बिलकुँ सही है सभी बच्चे इस का अंसर पोल में दें? पीटा, फोकस करो कॉपी पे बिटा, दर्शम लब बात में सही कर रहा है दर्शम लब साथ से पहले आएगा बाक्य बिलकुँ सही है, आप भी इस कांसर पोल में दे दो? आपका भी बिलकुँ सही है उल्फत तुम के नाम से इस बच्चे ने जोइन किया है बिटा आप भी इस कांसर पोल में दो हाँ, जोती आप सही लिखा है आपने दशम लब सही जगय पर लगा दिया ज़ शबी बच्च्चे इसका अंसर पोल में दे बच्चों, options वाले जो question होते हैं, उन कहां सा पोल में ही देना है आपको सभी बच्च इसकां सो दीए, बच्च इसकां सा मैसेज में नहीं, आपको पोल में देना है पोल में दीचे बच्चों, सभी एचे पोल में आंसर देंगे किस किस का रह गया है, पांच बच्चों का रह गया है अभी बच्चों, कहां हो, बताओ किती दे, सॉल्व नहीं करा है या आंसर पोल में नहीं दे आए भी जल्दी से देंगे बच्चे हैं लास दस सेकेंड, दस, नो, आठ, साथ, छे, पाँच, चार, तीन, दो, एक, अब इसका आंसर देखते हैं बच्चों, हाँ, इसका आंसर आप पहले गुणा करते हैं, तो पहले जैसे साधी संक्याओं की गुणा करते हैं, वैसी करते हैं, पहले सीधा लिख देते हैं, सीधा लिखके जड़ा असानी होगी, फिर उसके बाद दो स्पेस छोड़ेंगे, एक से गुणा करेंगे, यह आपका क्या आगया, पाँच, एक, तीन, अब जोड़ देते हैं, आट, नौ, असाथ, सोला का एक हासिल, तीन और तीन, छै और एक साथ, पाँच और तीन, आट और एक नौ, पाँच और एक छै, अब आपका दशमलब देख लेते हैं, यहाँ पे आपका दशमलब दो अंकों के बाद है, और यहाँ पे आपका दशमलब एक अंक के बाद है, है न, यहाँ पे आ अब आपका ये कौनसा option हो गया? 69.768, option B. सब को clear हुआ? सब लिए सब को clear है? तो इस तो इस तरी answer है, चीक है? आगे चले, यहां तक बताओ किसी बच्चे को कोई दिखकत? तो आगे चलते हैं, next question आपका इसी तरह किलिका होगा, कैसा? जैसे 5.3 की गुड़ा हजार से करेंगे, तो बताओ कितना आएगा? बताओ 5.3 की गुड़ा हजार से करोगे, तो कितना आएगा बच्चो? बताओ 5.3 की गुड़ा हजार से करेंगे, तो कितना आएगा बताओ कितना आएगा? तो यहां पर आपका 3.0 है, तो आपका डेसिमल जो दशमलब है, वो 3.0 आगे आजाएगा, तो 5.3.0 पहले आपका दशमलब यहां था, अब यह समझो यह आपके 3 है, तीन आगे चला जाएगा, तो अब 3.0.0 के बाद आजाएगा, तो आपका आँसा कितना होगे? अब 5.300, 5.300, टीर है सभी वच्चों को? सभी वच्चों ने सयान का दिया है, सभी को समझ में आया? परमकांसर गलावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा सबी वेच्छे कॉपी में सॉल्ट करके फिर पोल में आसर देंगे बच्चों गलत आंसर देने से अच्छा है आप अपनी कॉपी दिखा सकते हो मुझे पहले कॉपी पे सॉल्ट करके मुझे कैमरे पर दिखाओ फिर मैं बताओंगी यदि सही हो तो ठीक है नहीं तो गलत होगा तो कहां गती हो रही है बच्चों ये क्लिया कर दूंगी आप गलत आंसर दे रहो सचा आप मुझे अपनी कॉपी खोल के दिखाओ दशमलब करन चौहान केनाम से बच्चे ने जोईन के हो बटा दशमलब वमता देवी के नाम से इस बच्चे ने जोईन के आपका आपका आंसर बिलकु सही है इपका दूंगी आही लगेगा दशम्रभD आपका कहां लगेगा, यहां देखो 3 अंकों के बाद दशम्रभ है आपने गुरा करिए लगा के लिटा करन चोहान के नाम से इस बच्चे ने जोइन के बेटा, सही करो ने तू अपने गुड़ा सही नी करी है 6-3-6-7 आएगा दर्शमलग तो सही लगाया है पर 6-3-6-7 जोड़ तो 7 रह गया है अपका हा शीफा आप्के नाम से जिस बच्चे ने रखन के आपका answer बल्कुल सही है जोती आपका भी सही है आप भी answer poll में दे दो सभी बच्चे answer poll में दे ही अभी भी बच्चे गलत answer क्यों दे रहे हो B किस-किस ने दिया है बताओ और B किस-किस ने दिया है एक बार copy दिखाओ अपनी अपका मैंने अभी देख लिया था आपका आंसर बल्कु सही है आप इसका आंसर पोल में दे सकते हो option देखो कौन सा है ये वाला और आंसर पोल में दे दो बच्चो क्या हो रहा है क्यों पोल में आंसर सही नहीं दे पारे option में कुछ confusion है पहला है 6367 दूसरा option है 636.7 तीसा है 63.67 लास्ट है 6.367 option क्यों नहीं समझ में आ रहे हैं हम आदे साथ की बाद दशम्लव है इसमें हम चावन की बाद आएंगे दशम्लव तो साथ के बाद मुकेश सैन की नाम से जिस बच्चे ने जोइन के पिटा आपका अंसर गलत है साथ के बाद यदि आपका दशम्लव आ रहा है तो ये आपका आ रहा है तो इसे आप 6367 भी समझ सकते हो बात समझ में आ रहे हैं साथ के बाद दशम्लव के बाद जो हैं सिफ जीरो ही तो आ रहे हैं तो वो आपका दशम्लव लिखो या ना लिखो कोई फरक नहीं पड़ रहा है तो आपका वो बाती हुई 6367 बात समझ में आई? यह ना लिखो तो आप लिखो या ना लिखो यह बराबर हजार के ही होगा यह बात समझ में आई? तो इसके दशम्लव के बाद यह दी केवर 00 है तो उनकी कोई बैल्यू नहीं है उन्हें हम लिखे या ना लिखे बात वही आएगा ठीक है? सभी बच्चे इस का अंसर पोल में देया हूँ मैं अमने दे दिया हूँ सभी बच्चे दें बागी बच्चे बताएं अभी पांच बच्चे रह गए हैं वो भी आंसर दें मैं अमने भी दे दिया पोल में दिया है बच्चो यस मैं बागी बच्चे बताएं वो पोल में आंसर क्यों नहीं देते हैं चार पांच बच्चे हैं वो पोल में आंसर नहीं देते हैं उनके फोन में पोल नहीं आता है क्या आप अपने फोन में देखो, नीचे को तीन डॉट दिख रहे होंगे हाथ के पास, उस पर क्लिक करो, फिर आपके options कुल के आ रहे होंगे, last option देखो, पहला in call messages वगेरा आ रहा होगा, last activities दिख रहा होगा, activities या गतिविधिया, इस तरीके का निशान होगा, activities पर क्लिक करो, पोल लिखा रहा होगा, पोल वन एक्टिव करके उस पर क्लिक करो, उस पर क्लिक करो के चार option आएंगे, A, B, C, D, उस पर, जौन सा option आपको से लग रहा है, उस पर क्लिक करें, और वोट का बटन दबाएं, जब वोट वोटेट लिखा आ जाए, तब मानिएगा कि वो answer चला तब पहुचेगा मेरे पास, जब वोट का बटन भी जरूर दबाएं, सब ही बच्छे answer दे, मुकेश सेंग के नाम से जिस बच्छे ने जोइन के विटा, अभी भी आपका answer सही नहीं है, अभी भी आपका answer सही नहीं है, बताओ, एक बाँ माई कॉन करके बताओ, माई कॉन क आप क्या कर रहे हो, देखो, गुणा कर रहे हो, तो गुणा ही करो, 6.367 की गुणा 1000 से कर रहे हो, 1000 से गुणा करके आपका जो answer आया है, बिलकुश सही, 6.367 और 000, ये आया, लेकिन दशमलफ कहा लगा रहे हो, ये देखो, यहाँ आपका दशमलफ तीन अंके बाद लग र ऐओ तो answer में भी दशमलफ आपका कितने अंकों के बाद आएगा, 3 प्लस 0, तीन अंकों के बाद आपका दशमलफ आएगा, तो तीन अंक गिनो 1,2,3, तो ये आपका तीन अंको के बाद दशमलफ आगया, तो क्या आपका answer? 6367. क्यों, क्यों community दशमलफ के बाद के 0 की कोई value नहीं होती तो यह आपके क्या है 6367 आपका answer हो गया जो कि option A है सभी बच्चों को समझ में आया Yes ma'am Yes ma'am आगे चले Yes ma'am चलिए आगे चलते है यहां तक होता हो सभी को गुरा समझ में आई Yes ma'am Yes ma'am Yes ma'am तो कुछ कोश्चन में धर्से करने को दूँ Yes ma'am Yes ma'am इसका अंसर आपका उप्षिन है छे तीन छे साथ हो गया ठीक है तो आप आगे एक दो पॉश्चन आप होमवक में लिखें गुणा करनी है 5.3 की 2.85 से ठीक है दूसर कोश्चन 3.6 की गुणा 100 से करनी है तीसरा 1.4 की 2.3 से गुणा करूँ और 4 था 6.3 की 10 से गुणा करनी है ठीक है एक और कोश्चन दे देती हूँ 2.52 की 1000 से ठीक है इतने कोश्चन आप करेंगे खरसे जी अरे सभी अच्छे होमवक नोट कर लिए ये क्योंकि आपकी अवन्ती की वर्ग बुक में नहीं दे रखें तो इतने कोश्चन आप होमवक में खुद से करेंगे नोट कर लिए मैं सभी अच्छे नोट कर लिए अच्छे नोट कर लिए बच्छो यस मैं आगे चले यस मैं नेक्स टॉपिच भाग है सभी बच्छे भाग हेडिंग डालें डिवीजन अब नेक्स पोट भाग डिवीजन पढ़ना है भाग देखते है ठीक है एक भाग का कोश्चन देखते हैं कैसे है पहला है आपको एक दशमलब छे को दो से भाग देना है तो बताओ क्या आएगा एक बार बताएं बच्छो क्या आएगा हम एक पॉइंट तीन एक पॉइंट तीन कैसे आ रहा है क्या कर रहे हो आप मैं भाग दिया था भाग कैसे दिया दो ती अच्छे एक का एक एसे नहीं भाग देते है आप ऐसे दो दशमलब हटा दो तो आपका 16 वटा दो हो जाएगा तो 16 वटा दो कितना होता है 8 16 वटा दो कितना होता है 8 तो आपका आंसर क्या आएगा 8 यहां पे आपका एक अंग के बार दशमलब था दशमलव के पहले कोई संख्या नहीं हो तो दशमलव के पहले क्या लिख सकते हो जीरो ठीक है हाँ आपका अंसर बिल्कुल सही है ममता देवी के नाम से स्वच्छी ने जॉइन के हाँ 0.8 क्लियर हुआ पर दशमलव को हटाकर देखो तो आपका संख्या है 16 16 को 2 से भाग दोगे कितना आ रहा है 8 तो यह कितना हो गया वहां आपका दशमलव एक अंक के बाद है यहां एक अंक के बाद दशमलव है तो यहां भी एक अंक के बाद आपका दशमलव आ गया तो यह कितना हो गया 0.8 क् सभी बच्चों ने नोट किया येस मैम ये आपका चरा सा क्या था शॉर्ट कट था असान भी है और शॉर्ट कट भी है थोड़ा सा लंबे तरीके से समझना हो तो ऐसे समझ लो क्या है आपका पहले है आपकी दशमलव संख्या 1.6 कैसी है दशमलव तो पहले मैंने आपको सबसे पहले क्या सिखाया था दशमलव को भिन्न में बदलना सिखाया था सभी बच्चों को याद है येस मैम पहले ही स्टेप में दशमलव हटाते हैं नीचे एक लिखते हैं और दूसरे स्टेप में जितने दशमलव की आगे संख्याएं होती हैं उतने 0 आ जाते हैं है ना तो यह आपका क्या आ जाता है 16 बटा 10 है ना बदाओ बच्चो दशमलब को भिनने में बदलना याद है याद आपका 1.6 कितना हो गया 16 बटा 10 तो 16 बटा 10 हो गया तो आपको question क्या था? आपका question था 1.6 को भाग देना है 2 से. हमने क्या करा? दशमलव को भिन्ने में बदल लिया. 1.6 कितना हो गया? 16 बटा 10. 16 बटा 10 को भाग देना है आप 2 से. है ना? क्लियर है? दशमलव को हमने क्या करा? भिन्ने में बदल लिया. आप भिन्नों का भाग करना आता ही है आपको भिन्नों को भाग देना बताओ. भिन्नों में भाग सीखा था. क्या था? पहली संख्या ऐसे ही भाग की जगे गोड़ा का निशान और दूसी संख्या की जगे दू बाग की जगे गोणा का निशान 2 का व्यूद का हम बदाओ कितना होगा 2 का व्यूद का हम हो गया आपका 1 बटा 2 अब इसे solve करो तो जब बीच में गोणा का निशान हो तो काटा पीटी हो सकती है 2 एकम 2 2 अठे 16 तो यह आपका कितना आ गया यह आपका गुरा करके हो गया 8 एकम 8 और नीचे 10 एकम 10 आट बटा 10 आ गया तो 8 बटे 10 को हम और भाग दे सकते हैं लेकिन मैंने यहीं पर रोका क्यों क्योंकि यह आपका भिन है अब इसे दशमलब में बदल दो भिन को दशमलब में बदलते हैं कैसे दुबारा से यह आपका 10 से भाग दे रहे हो तो यह आपका कितना हो जाएगा 0.8 जितने 0 हो उतनी अंको बाद आपका दशमलब आ जाता है याद है नीचे जितने 0 हो उतने अंको बाद उपर दशमलब आ जाएगा नीचे एक 0 है तो एक के बाद आपका दशमलब आ गया तो आपका आंसर क्या हो गया 0.8 तो हमने यह लास में क्या करा भिन्न को दशमलब में बदल दिया तो यह तरीका आपको कितना बड़ा लग रहा होगा पहले हमने क्या करा दशमलब को भिन्न में बदला पहले आपका दशमलब दे रखा था उ जिसे वह तरीका लगाया भिन्नों के भाग से भिन्नी आ गया फिर भिन्न को लास में फिर दशमलब में बढ़ा तो यह तरीका थोड़ा से जादा लग रहा होगा यह इसी लगाना आप सभी को 1.6 को 2 से भाग देना है तो दशमलब हटा के पहले भाग दे दो 16 को 2 से भाग दिया 8 अब जितने अंकों के बाद आपका दशमलब है आंसर में उतने ही अंकों के बाद आपका दशमलब आ जाएगा तो आपका आंसर कितना होगा है 0.8 बताओ क्लियर है यह वाला मेथड एक कोशन पूछन चलो एक कोशन बताओ 3.57 को साथ से भाग देंगे तो कितना आएगा 3.57 को साथ से भाग दो कर दिया अब मैसेज कर सकते हो साथ पंजे पैतिस फिर साथ तो अचेगा साथ एकम साथ अगली संक्य उतारी साथ एकम साथ पूरा पूरा कट गया तो यह आपका कितना है एक्यावन अब आपका दशमलब देखो यहाँ पे दो अंकों के बाद दशमलब है कितने अंकों के बाद है दो अंकों के बाद तो यहाँ भी दो अंकों के बाद दशमलब ल तो एक कोशन और solve करो एक कोशन next आपका कोशन है 193.6 को भाग देना है 11 से बताओ कितना आएगा स्वेचे वताइन बिटा आपने दशमलव सही जगे नहीं लगाया है शिफा खान के नाम से जिस बच्चे ने जोइन किया है बिटा यहाँ पर दशमलव कितने अंकों के बाद है उपर एक अंक के बाद उपर कितने अंकों के बाद दशमलव है एक अंक के बाद, तो एक अंक के बाद ही आपको दशमलव लगाना है, चीक है, शिफा खान की नाम से इस बचे ने जमाइन किया, वेटा दशमलव सही करें, बाकी सब सही है, तो एक, नौ, तीन, छै को भाग देना है, ग्यारा से, तो ग्यारा एक कम, ग्यारा, उननिस में से ग्यारा माइनस 10 होगे, 8, अगली संक्या 3 उतारोगे, 11,76, तो 83 में से 67 माइनस करो 6, अगली संक्या 6 उतारोगे, 11,66, तो ये तो ब्लकुर सही है, 176, पर आप देखो, दशमलव कितने संक्या अग बाद लग रहा है, एक अंक के बाद, तो यहां भी आपका एक अंक के तो क्या आजाएगा? 17.6. ठीक है? हाँ, आपका भी सही है. रितु गुमारी के नाम से जिस बच्चे ने जोइन किया है. मेटा, क्लियर हुआ सभी बच्चो को. यह आपका कितना आ गया? 17.6. सही है? 17.6. चाहे इस सरीगे से करो, चाहे उत सरीगे से answer same ही आएगा. करन चुहान के नाम से जिस बच्चे ने जोइन किया, आपका भी बिल्कुत सही है. ठीक है? सभी को समझ में आया बच्चो? येस मैम. येस मैम. तो बच्चो, आज की क्लास के लिए हम यहीं तक रखते हैं. अब यदि आप में से किसी को कोई डाउट हो, तो आप अपने डाउट पूछ सकते हो.